करेंगे कि बेसिक्री फ्रिलांसिंग क्या है और किस तरह से पूर्सिंग कि इसको क्यों सकते हैं और उनी hours में काम कर सकते हैं different companies के लिए different individuals के लिए basically freelancing एक हम कह सकते हैं कि freelancing एक किसम का working model है right कि आप अपने ही hours के अंदर खुद बैठ के काम कर सकते हैं different लोगों different companies के लिए और जो बंदा freelancing करता है उसको हम freelancer क्याते है तो बेसिकले आपको पता चला कि फ्रीलांसिंग क्या होती है फ्रीलांसर कौन होता है अब मैं इसको बिल्कुल बेसिक से साधा से अंदाज में बताता हूं लेट से आप एक वेबसाइट डिजाइनर हैं और आप घर बैठे हैं तो आप डिफरेंट बायर्स आपके पास आते ह कर रहे किसी भी कंपणि के लिए यहां पर आपने एक कांट्रेक्ट किया कि वह तृट बढ़ा हो क्राय सकता है वह सकता है यह वह कंप्लीट अमंद TV के लिए आपको हायर करता है दूदीन के लिए हायर करता है तो इस तरह से आप उसके लिए काम कर सकते हैं और यहाँ पह ये भी को रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप एक ही बंदे के साथ काम करोगे आप अट आ टाइम मल्टिपल लोगों मल्टिपल कंपनीज के साथ काम कर सकते हैं मतलब आप अपने बास खुद हैं अपने जो टाइमिंग की डिसीयन है वो आप खुद ले सकते हैं और अपने साथ आपको क्याम नहीं करना तो आप उसको सिंपल मना कर सकते हैं तो डॉ liya मिजोन आप अप ऐसके साथ काम नहीं करना चाहिए अगर मैं इन सब चीज़ों को समट करूं तो फिलांसर एक लांसर वो होता है जो कि अपने टाइमद के अंदर अपने वर्क्लेश के अंदर ड बायर के साथ क्या कॉंटर्ट करें वह आपको पर टास्क पे करेगा पर आवर करेगा यह पर प्रॉजट्ट के बेगा तो यह तो टो टोली यहां पर आप बिलकुल आजाद हैं और किसी भी तरह की कोई जॉब नहीं कर रहे हैं बस अपने टाइम फ्रेम के अंदर जो भी आपको suitable लग रहा है वह जूब आप कर रहे हैं और जो आपको suitable नहीं लग रहा है उसको मना कर रहे है तो बैसिकली इसको फ्रीलांसिंग कहेंगे और आगे चलिके हम कि किस तरह से इसे करना है कहां से आपके पास बायर जाएंगे किस तरह separated को थे और किस तरह से आप उनके लिए टासौं करोगर पेमेंट्स लोग नंसे मेहनद की अपने काम की तो मिलते i Literal next lecture के अंदर तिल दीन केप लॹनिंग कीप scratch स्नुरिंग ननाविस